Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको JKSSB class four की जीए का पार्ट कवर करवा रही हूँ विच इज़ ऑफ 40 मार्क्स। देखिए, हमने इतने सारे टॉपिक्स कवर कर लिए हैं। INDIAN HISTORY के भी आपके 4 लेक्चर्स uh, हो चुके हैं MODERN HISTORY के, and today is your fifth lecture. अगर अभी तक आपने 4 लेक्चर्स जो हैं वो नहीं देखे हैं तो आई हाईली रिकमेंड कि आप पहले जाके उन्हें देख लीजिए ताकि आपको इस लेक्चर की आगे बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सके। और इन सब लेक्चर्स को आप कहाँ देख सकते हैं, आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर GENERAL AWARENESS की प्लेलिस्ट बनी हुई है JKSSB class 4 की। आप वहाँ पर जाकर इन सारे टॉपिक्स की जो वीडियोस हैं वो देख सकते हैं आराम से। सो, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए। TELEGRAM पर आपको इन लेक्चर्स की पीडीएफ्स और क्विज़ अवेलेबल होती है। INSTAGRAM पर और Facebook पर आपको चैनल से रिलेटेड फीड्स और कुछ जीके बाइट्स मिलती रहती हैं, जिससे आपका जो है इंटरेस्ट जो है वो बना रहता है एग्ज़ाम में, एंड कोई भी नई अपडेट होती है वो भी आपको हमारे सोशल मीडिया हैंडल से पता चलती रहती है। तो आज हम गांधीयन एरा पढ़ने वाले हैं। अगर आपको या, याद होगा लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि अब हम गांधीयन एरा से शुरू करेंगे। सो गांधीयन एरा शुरू होने से पहले मैं आपको एक दो चीज़ें बता दूं जिसमें गांधी जी का कोई रोल नहीं था, ठीक है। तो 1915 में होम रूल मूवमेंट चली, जो बाल गंगाधर तिलक ने Indian home rule league found की थी पुणे में, और एनी बेसेंट ने और एनी बेसेंट ने आयरिश रेबेलियन से इंस्पायर होकर होम रूल मूवमेंट शुरू की थी इंडिया में 1916 में, ठीक है। तो इन दोनों ने मिलकर होम रूल मूवमेंट शुरू की थी। उसका एम क्या था एक्चुअली में, गवर्नमेंट पे प्रेशर बना रहे थे ये दोनों आ, कि इंडिया में सेल्फ रूल ग्रांट किया जाए। जब वर्ल्ड वार वन चल रहा था उस time भी ये लोग प्रेशर बना रहे थे कि गवर्नमेंट को, वैसे भी आपको पता है यहाँ से वो लेकर जा रहे थे एज आर्मी लोगों को वर्ल्ड वॉर वन लड़ने के लिए, और यहाँ पर जो था गवर्नमेंट पे प्रेशर बना रहे थे कि आप हमें जो है हमारा सेल्फ रूल ग्रांट कीजिए। इसी दौरान एनी बेसेंट ने दो न्यूज़पेपर्स भी शुरू किए, one was Young India and the second one was Commonwealth. अब एनी बेसेंट की अगर हम बात करें तो Annie Besant was the first Indian woman, uh, sorry, was the first woman to head uh, Indian National Congress session, ठीक है। तो अगर पहली वुमेन कभी भी पूछा जाएगा कि पहली वुमेन कौन थी जिन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो मीटिंग्स थी उनकी हेड बनी थी, तो वो थी एनी बेसेंट। और अगर फर्स्ट इंडियन वुमेन की बात किया जाए तो वो कौन थी? She was She was Sarojini Naidu, ठीक है। तो सरोजिनी नायडू जी थी वो फर्स्ट इंडियन वुमेन थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की लीडर, और फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट जो थी वो कौन थी? एनी बेसेंट, ठीक है। इसी के साथ आगे क्या हुआ, आपको याद होगा कि जो कांग्रेस थी वो टूट गई थी मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में, तो और मुस्लिम लीग भी अलग से बन गई थी, तो काइंड ऑफ मतलब कि फूट डल चुकी थी अच्छी खासी। तो लखनऊ पैक्ट में क्या हुआ, हिंदू मुस्लिम यूनिटी हुई वापस से, ठीक है। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने क्या किया, एक सेशन किया लखनऊ में 1916 में, और वहाँ पर लखनऊ पैक्ट हुआ जहाँ पर कांग्रेस ने एक्सेप्ट किया कि हम जो मुस्लिम को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया है उसे एक्सेप्ट करते हैं, और इनने मिल के डिमांड किया गवर्नमेंट से कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दो। डोमिनियन स्टेटस मतलब कि सेमी इंडिपेंडेंट बना दो इंडिया को, जहाँ पर हम जो हैं वो इंडिया की जो गवर्नमेंट है उसे चला सकें। It should not be completely under British government, ठीक है। पहले तक क्योंकि बहुत ही मॉडरेटली मांगते थे तो इंडिपेंडेंस का अभी तक कोई नाम नहीं आया था। इन्हें बस था कि हमें थोड़े से हक दे दो क्योंकि ये हमारी कंट्री है, ठीक है। तो अब आगे आगे आप देखोगे कैसे ये एजिटेशन बढ़ती गई और फिर एकदम से जो फुल इंडिपेंडेंस की बात होने लगी। इसी दौरान अब गांधी जी भी इंडिया में आ चुके थे। ये साउथ अफ्रीका से इंडिया में आए थे 1915 में, ठीक है। इनके पॉलिटिकल गुरु का नाम क्या है? इनके पॉलिटिकल गुरु का नाम है जी के गोखले, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वो इनके पॉलिटिकल गुरु थे। तो गांधी जी 1915 में इंडिया आए, 1916 में इन्होंने साबरमती आश्रम स्टार्ट किया। 1917 में अब क्या हुआ कि इंडिगो फार्मर्स जो थे बिहार के, वो बहुत परेशान थे ब्रिटिश गवर्नमेंट से, तो इन्होंने गांधी जी ने मिलकर उनके साथ चंपारण सत्याग्रह शुरू किया। माइंड यू, इन दोनों में से किसी भी जो मूवमेंट है उसे गांधी जी ने हेड नहीं किया है, गांधी जी ने स्टार्ट नहीं किया है। ये यहाँ पर गांधी जी सिर्फ एज अ पार्टिसिपेंट थे, पार्टिसिपेंट लीडर, ठीक है। तो चंपारण सत्याग्रह जो था वो था इंडिगो फार्मर्स के लिए, क्योंकि इंडिगो फार्मर्स जो थे वो आ, उनको फोर्स किया गया था ओपियम वगैरह लगाने के लिए, ब्रिटिशर्स उसकी आ, जो थे बिजनेस करते थे। बट क्योंकि अगर रेगुलर बेसिस पे अगर इंडिगो लगाया जाए किसी भी लैंड पे तो वो बंजर हो जाती है। तो फार्मर्स की जो लैंड थी वो आहिस्ता आहिस्ता बंजर होती जा रही थी और ब्रिटिशर्स जो थे उन्हें उसका कोई मुआवजा भी नहीं दे रहे थे, इसीलिए चंपा चंपारण सत्याग्रह हुआ था। और बात करें खेड़ा सत्याग्रह की, जो अगले ही साल 1918 में हुआ था, कहाँ? गुजरात में। चंपारण हुआ था बिहार में और ये हुआ था खेड़ा गुजरात में। क्या हुआ था कि वहाँ पर बीमारी फैल गई थी, कॉलेरा और प्लेग जो था वो बहुत ही तेज़ी से लोगों में बढ़ रहा था, बट ब्रिटिशर्स जो थे वो टैक्सेस छोड़ने को तैयार नहीं थे। उन्होंने यही बोला था कि अगर आपने टैक्सेस पे नहीं किए तो आपकी प्रॉपर्टीज़ को सील कर दिया जाएगा। इसीलिए ये सत्याग्रह हुआ था जहाँ पर लोग जो थे वो रिवोल्ट कर रहे थे against the taxes of British government, ठीक है। इसी मूवमेंट के दौरान कुछ लीडर्स निकल कर आए, जिनमें से प्रोमिनेंट लीडर जो थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया है खेड़ा सत्याग्रह में, ही वॉज सरदार वल्लभ भाई पटेल। यहीं से सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे ही केम इनटू लाइट, ठीक है, uh, क्योंकि वो पहले गुजरात के ही लीडर थे एंड आहिस्ता आहिस्ता ही he became a important part of India's independence journey, ठीक है। देन इसी के बीच क्या हुआ, रोलेट एक्ट निकला, ठीक है। गवर्नमेंट ने अब वहाँ पर देखिए, वहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस क्या कर रही है, डोमिनियन स्टेटस मांग रही है, ये लोग अपने अपने राइट्स के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिशर्स क्या कर देते हैं इसी बीच रोलेट एक्ट ले आते हैं। रोलेट एक्ट का मतलब क्या था, इस एक्ट के ज़रिए ब्रिटिश गवर्नमेंट को पावर्स मिल गई थी कि वो किसी को भी अरेस्ट कर सकते हैं, इम्प्रिजन कर सकते हैं without any trials, without court में किसी को ले जाए, कितने साल तक, मैक्सिमम दो साल तक, ठीक है, दो साल तक किसी को भी ये पकड़कर जेल में डाल सकते हैं। तो दैट मीन्स कि इंडियंस पर और भी ज़्यादा एट्रोसिटी बढ़ने वाली है, और भी ज़्यादा इनकी जो मनमानी है ब्रिटिशर्स की वो चलने वाली है। तो लोग जो थे वो अगेंस्ट थे इस चीज़ के। और ये सब बढ़ कब गया, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पंजाब में कुछ वॉयलेंस हुई और दो मेजर सिख लीडर्स को पकड़ कर ले गए। इसी एक्ट जो मतलब जो ब्रिटिशर्स ने उन दो लीडर्स को पकड़ा था, उसी की प्रोटेस्ट में जो लोग थे वो इकट्ठा हुए थे जलियांवाला बाग में बैसाखी पर, ठीक है। और जनरल ओडायर को खबर मिली कि यहाँ पर प्रोटेस्ट होने वाला है, तो उन्होंने क्या किया, ही वेंट टू जलियांवाला बाग और उन्होंने वहाँ पर ओपन फायर शुरू कर दिया, which resulted in thousands of killings of men, women and children, and it was highly condemned by Indian leaders, ठीक है। तो इसी वजह से रविंद्रनाथ टैगोर ने क्या किया, उन्होंने अपना नाइटहुड का टाइटल जो था प्रोटेस्ट में उन्होंने रिटर्न कर दिया। श्री शंकरन नायर जो थे उन्होंने वायसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल से रिजाइन कर दिया। तो इसके वजह से हुआ क्या कि ब्रिटिशर्स ने क्या किया, एक हंटर कमीशन बनाई ताकि वो इंक्वायर कर सकें कि एक्चुअली में जलियांवाला बाग मैसेकर क्यों हुआ था, ठीक है। जलियांवाला बाग मैसेकर की रिपोर्ट के लिए हंटर कमीशन बिठाई गई थी, बट इसकी रिपोर्ट आनी आ, आती तो आती, जो सरदार उधम सिंह थे, इन्होंने अपना रिवेंज ले लिया जनरल ओ डायर को मारकर कहाँ पर? लंदन में। लंदन में वो एक मीटिंग अटेंड करने गए थे कैक्सटन हॉल में और वहाँ पर सरदार उधम सिंह ने उन्हें मार दिया। And that's how he took his revenge of his people जिन्हें जनरल ओडायर ने बहुत ही बुरी तरह से मार दिया था और उन्हें कहीं भागने का भी रास्ता नहीं था। अगर आप कभी जाएँगे अमृतसर तो आप देखेंगे कि वहाँ पर अभी भी बुलेट के निशान उन्होंने जो दीवार पर हैं वो हैं और कितनी बुरी तरह से एक कुआँ था वहाँ पर, वहाँ पर भी कितने सारे लोग कूद के मर गए क्योंकि वो ब्रिटिशर्स की गोलियों से नहीं मरना चाहते थे। तो it was highly condemned and it was a very sad movement like moment of our Indian independence. उसके बाद एक और मूवमेंट स्टार्ट होगी, खिलाफत मूवमेंट, ठीक है। ये क्यों हुई थी? It it's not something related to India. Indian Muslims जो थे इन्होंने एजिटेट किया अगेंस्ट सम ट्रीटमेंट जो टर्की के साथ किया जा रहा था। टर्की में क्या था, ऑटोमन थे, ठीक है, और इस्लाम के ऑटोमन और खलीफा जो थे वो बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो ब्रिटिशर्स ने वर्ल्ड वॉर वन के time पर क्या किया, एक ट्रीटी की, ट्रीटी ऑफ सेवरस, जिसमें इन्होंने आ, क्या किया, जो टर्की थी उसे दो भागों में डिवाइड कर दिया, which was against the Islam, क्योंकि उनको ये था कि हमारे खलीफा एक ही हैं तो दो आप टर्की को डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस मूवमेंट को स्टार्ट किया था मोहम्मद अली और शौकत अली ने, और इसे अली ब्रदर्स भी बोला जाता है। इट वाज स्टार्टेड इन, आपको अब इस लेक्चर में जितने भी मूवमेंट्स हैं उनके जितने भी ईयर्स हैं वो याद रखने हैं, क्योंकि ये क्रोनोलॉजी आपके बहुत काम आएगी, ठीक है, कि किसके बाद क्या हुआ, किसके बाद क्या हुआ, ये आपको याद रखना है। Then came the non cooperation movement, जो पहली ऐसी मूवमेंट थी जो गांधी जी की लीडरशिप में हुई थी। पहली मूवमेंट जो गांधी जी ने खुद करवाई थी that was non cooperation movement, क्योंकि ब्रिटिशर्स की एट्रॉसिटीज़ बढ़ गई थी तो गांधी जी ने बोला एक काम करते हैं, इनके साथ कोऑपरेशन बंद कर देते हैं, इनको, इन्होंने जो भी टाइटल्स अभी तक दिए सब सरेंडर कर दो, जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है गवर्नमेंट के उन्हें बॉयकॉट करो, फॉरेन क्लोथ्स हैं उन्हें बॉयकॉट करो। और इसी time पे गांधी जी ने खादी को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया था और उन्होंने बोला था ब्रिटिशर्स के टैक्सेस भी हम पे नहीं करेंगे और इनके जो कोर्ट ऑफ लॉ हैं उन्हें भी बॉयकॉट कर देंगे। बट ये मूवमेंट दो साल तक ही चल पाई और दो साल के बाद इट फेल्ड, ठीक है। इसी दौरान क्या हुआ कि एक इंसिडेंट हो गया, जो लोग खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उन्होंने वो डॉयलेंस वॉयलेंस में इंडल्ज हो गए। इन्होंने वॉयलेंस क्रिएट कर दिया और उस वॉयलेंस में इन्होंने एक पुलिस स्टेशन को जला दिया, जिसमें 23 पुलिसमैन जो थे वो मर गए। और इसी वजह से इन्होंने जो गांधी जी थे उन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया, क्योंकि he wanted every movement against Britishers to be non violent. और जब ऐसी वॉयलेंस हुई that too under the leadership of Gandhi ji, तो वो बहुत ही दुखी हुए और उन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया। ठीक है, देन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जब वापस ले लिया गांधी जी ने, तो नेक्स्ट जो सेशन हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जो कि गया में था 1992 में, सॉरी 1922 में, तो वहाँ पर मोतीलाल नेहरू और सी आर दास जो थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक नया प्रपोजल दिया, नई नई पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी दी जो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। बट ये जो स्ट्रैटेजी थी ये बाकी लीडर्स को मंजूर नहीं थी। इन्होंने अपोज किया उस पॉलिसी को और गुस्से में सी आर दास और मो-, मोतीलाल नेहरू ने क्या किया, इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिजाइन कर दिया। And that's why they formed a new party which was known as Swaraj party. इन्होंने खुद की अपनी पार्टी बना ली क्योंकि इनकी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी को नहीं माना गया। तो प-, स्वराज पार्टी 1923 में बनाई गई थी after the failure of non cooperation movement. ठीक है, और इसके फाउंडर्स थे सी आर दास और Motilal Nehru. Then came the major thing, Simon commission. अब ये साइमन कमीशन बनाई गई थी जॉन साइमन के अंडर। ठीक है, इसमें मेनली था क्या, पॉलिटिकल सिचुएशन इंडिया की जो था उसे रिव्यू करना था और कुछ रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करने थे, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को लेके। बट इंडियंस को ये कमीशन जो थी दैट, uh, ये बहुत ही बायस्ड लग रही थी। क्यों? क्योंकि इसमें 7 मेंबर्स थे और इंडिया की सिचुएशन को रिव्यू करना था, बट एक भी इंडियन नहीं था। इसीलिए लोगों ने इसके अगेंस्ट भी प्रोटेस्ट करना शुरू किया, अ, जिसमें लाठी चार्ज हुआ और लाला लाजपत राय जो थे उन्हें बुरी तरह से, अ, मारा गया and later on he died because of this lathi charge. तो इस दौरान साइमन कमीशन के प्रोटेस्ट के दौरान लाला लाजपत राय की डेथ हो जाती है। ठीक है, then came the Lahore session. जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो लाहौर सेशन है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये हुआ था 1929 में। ठीक है, 1929 में हुआ था। यही सेशन है जिसमें पहली बार कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात करी गई थी।
पूर्ण स्वराज मीन्स कंप्लीट इंडिपेंडेंस। इसी दौरान पहली बार ट्राई कलर फ्लैग जो था उसे फहराया गया था और जनवरी 26 को डिसाइड किया था कि हर साल हम जनवरी 26 को अपना इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे। यही सेशन है जिसकी वजह से आज के time पे हमारा जो रिपब्लिक डे है वो जनवरी 26 को मनाया जाता है, क्योंकि इंडिपेंडेंस तो हमें कब मिल गई थी? फोर्टीन अगस्त को ही मिल गई थी, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स नवंबर को हमारा, ट्वेंटी सिक्स नवंबर को हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल डे मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी सिक्स नवंबर को नाइनटीन फोर्टी नाइन को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार था, बट उसे अडाप्ट कब किया गया? जनवरी 26 1950। क्यों? क्योंकि लाहौर सेशन में जनवरी 26 को जो था इंडिपेंडेंस डे पहली बार डिक्लेयर किया गया था, तो इस मेमोरी को रिवाइव रखने के लिए 26 जनवरी जो था हमारा रिपब्लिक डे बन गया। That is why Lahore session is very important for your exam point of view. Then came the civil disobedient movement या सॉल्ट मूवमेंट। अब ये क्यों हुई? ये भी गांधी जी ने ही शुरू की थी। अब गांधी जी ने क्या किया था, ये रीज़न है, पहले ये पढ़ लेते हैं कि गांधी जी ने क्या किया था, लॉर्ड इरविन को अल्टीमेटम दिया था विद हिज 11 पॉइंट्स डिमांड, और गांधी जी ने बोला था कि अगर इरविन इन्हें एक्सेप्ट नहीं करता है तो कांग्रेस जो है वो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो है वो लॉन्च कर देगी। एंड हुआ क्या, लॉर्ड इरविन ने ऑफ कोर्स वो बात नहीं मानी एंड सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो था गांधी जी ने स्टार्ट कर दिया। ये स्टार्ट uh, हुआ था विद डांडी मार्च, जो साबरमती से डांडी तक uh, गांधी जी पैदल चलकर गए थे विद हिज 78 फॉलोअर्स, और वहां पर जाके उन्होंने सॉल्ट बनाया था जिससे उन्होंने सॉल्ट एक्ट को ब्रेक किया था, ठीक है। अब एक और चीज़ कि गांधी जी के साथ इस मूवमेंट में जो एक और लीडर थी जो इनके साथ बहुत ही ज़्यादा पार्टिसिपेंट थी इस मूवमेंट में, she was सरोजिनी नायडू, ठीक है। सरोजिनी नायडू जो थी वो इस मूवमेंट में बहुत ही बढ़ चढ़ के उन्होंने हिस्सा लिया है। और एक और जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन, दैट इज़ कि ये सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट की जो इंस्पिरेशन थी गांधी जी को कहाँ से मिली, तो he got this inspiration from Henry David Thoreau, ठीक है। सो, अब आगे हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि किस तरह से सिविल डिसोबीडिएंट की सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट की वजह से आ, जो ब्रिटिशर्स थे इनके साथ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस शुरू हुई और किस तरह से हमारी जो आगे अप्रोच थी इंडियन इंडिपेंडेंस को लेकर वो आगे बढ़ी, ठीक है।
सो, आज भी आपके लिए फाइव क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स आपको इसी वीडियो में मिल जाने चाहिए। आई होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर कोई भी सजेशन है आप कमेंट में लिख दीजिएगा मुझे, एंड मेक श्योर इन क्वेश्चंस का आंसर्स आप मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। Thank you so much. Till then keep studying hard and I will come with the next lecture on Thursday. Thank you.